हाय एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपकी इस छोटी सी और प्यारी सी क्लास में, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं 2024, ठीक है, जो कि चल रहा है, और 2023 की कुछ ऐसी स्पेशल टूर्नामेंट जो किसी देश ने जीती है, किसी खिलाड़ी के द्वारा जीती है। That means आपका SPORTS CURRENT AFFAIRS के टॉप मोस्ट क्वेश्चंस आपके सामने यहाँ पर लेकर आए हैं। और लेकिन क्लास शुरू करने से पहले बच्चा आप सबको ट्रिब्यूट करना होगा हमारे फुटबॉल के मैजिकल, ठीक है, स्टार खिलाड़ी सुनील छेत्री, क्योंकि उन्होंने आज ही, मतलब आपको ये वीडियो वैसे कल मिलेगी सुबह, आज ही आपका रिटायरमेंट जो है अपनी अनाउंसमेंट करी है। बड़ा ही अच्छा इमोशनल सा इन्होंने नोट दिया है। वर्ल्ड के नंबर थ्री है और भारत में फुटबॉल को अगर फेमस किया है तो वो सिर्फ और सिर्फ इन्होंने और इनकी टीम के द्वारा आपका किया गया है। तो वर्ल्ड नंबर थ्री, तीसरे नंबर पर आफ्टर रोनाल्डो एंड मेसी सबसे ज़्यादा इनके पास गोल्स हैं इंटरनेशनल। तो इन सबको हमारी तरफ से हैप्पी रिटायरमेंट। और फुटबॉल इतना ज़्यादा नहीं हमारे भारत में, लेकिन हाँ जो थोड़ी सी पहचान मिली है वो बिल्कुल इन्हीं के साथ मिली है। तो चलिए फिर अपनी आज की क्लास को शुरू करते हैं। आपका पहला सवाल यहाँ पर मौजूद है और पहला सवाल आपके सामने है, किस टीम ने 2023 और 24 संतोष ट्रॉफी, संतोष ट्रॉफी बच्चा जो कि आपका फुटबॉल में दी जाती है, इसका खिताब जीता है। तो संतोष ट्रॉफी जो जीता गया है वो आपका किसके द्वारा जीता गया है? मेघालय, उत्तराखंड या फिर आपका सर्विसेज। तो बच्चा ये सर्विसेज हो जाएगा, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी। ये कहाँ पर हुआ था? ये अरुणाचल प्रदेश में हुआ था और इसमें जो रनर अप यानी कि जिससे जीती है वो आपका गोवा राज्य रहा है। इस टीम ने रणजी ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी आपकी क्रिकेट में दी जाती है और बहुत ज़्यादा फेमस भी आजकल हो रही है, इसका खिताब किसके द्वारा जीता गया है? तो रणजी ट्रॉफी 2024 जो है वो मुंबई के द्वारा जीता गया है। आ, 2024 महिला प्रीमियर लीग यानी कि डब्ल्यूपीएल बच्चा किसके द्वारा जीता गया है? तो ये आपका आरसीबी के द्वारा जीता गया, जिसमें मेंस टीम अभी तक एक भी खिताब नहीं जीती है। और आरसीबी ने जो हराया था, ठीक है, कहाँ लिखा हुआ है? ऑप्शन नंबर ए में। आरसीबी ने जो हराया था वो आपका दिल्ली कैपिटल्स को हराया था और ये दूसरा संस्करण था, पहला संस्करण मुंबई के द्वारा आपका जीता गया था। पेरिस ओलंपिक जो कि 2024 में जस्ट होने ही वाले हैं, भारत का ध्वजवाहक आपका कौन होगा? तो आपके जो शरत कमल है, टेबल टेनिस के मतलब बेस्ट खिलाड़ी में से आप इनको कह सकते हो। ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब हो जाएगा। पेरिस ओलंपिक 2024 बच्चा आपका यहाँ पर एक जून से है ना, if I am not wrong आपका क्या है, सॉरी एक जून से आपका वर्ल्ड कप है, सॉरी टी ट्वेंटी है ना, ये आपका जुलाई के महीने में होने वाले हैं। आगे आ, 2023 और 2024 का U E F A women's national league जो है वो किसके द्वारा जीता गया है बच्चा? ये फुटबॉल स्पेन के द्वारा जीता गया है। टी ट्वेंटी इतिहास में आपका सबसे तेज शतक लगाने वाले का नाम क्या हो जाएगा? तो जॉन निकोल आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। दो हज़ार तेईस चौबीस प्रो कबड्डी लीग जो है इसका खिताब किसके द्वारा जीता गया है? तो पहला टाइटल बच्चा इनका, और ये है आपका पुनेरी पलटन, ठीक है, पहला टाइटन है पुनेरी पलटन, आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा।
ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2024, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024, नोट 2023, लेकिन पूछा आपसे 2023 का भी जा सकता है, ध्यान रखना। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में जो पुरुष एकल का खिताब है वो किसके द्वारा आपका जीता गया है बच्चा? तो ये आपका जेनिक सिनर, ये बी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, इनके द्वारा जीता गया है। मेंदडीव को ही इन्होंने हराया है। विमेन्स की अगर बात करें तो एरियाना सेबलिंग का आपका बच्चा ये सही जवाब हो जाएगा। मेंस डबल मोस्ट इंपोर्टेंट, क्योंकि इसमें अपने भारत के रोहन बोपन्ना और आपके जो यहाँ पर क्या है मैथ्यू एडवन, इन दोनों ने इसको जीता है। आगे किस राज्य ने खेलो इंडिया, और ये आपका रिवीजन है बच्चा, अच्छे से कर लेना, ठीक है। किस राज्य ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की मेजबानी आपकी करी थी? तो ये आपका तमिलनाडु के चार शहरों में हुआ था, चेन्नई में, कोयम्बटूर में, मदुरई में और त्रिचई में। आपका 19 जनवरी से लेकर 31 जनवरी 2024 तक हुआ था। फ्यूचर is here इसकी आपकी बच्चा थीम रही है। इसमें नंबर वन जो है वो महाराष्ट्र राज्य रहा है, जिसके पास टोटल एक सौ अट्ठावन मेडल रहे हैं। दूसरे नंबर पर तमिलनाडु रहा है और तीसरे नंबर पर हरियाणा रहा है, लेकिन हरियाणा के मेडल ज्यादा है बट गोल्ड कम है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023, देखो बच्चा 2024 का है और अगर आपसे बाय चांस पूछ लिया जाए 2023 का खिताब किसने जीता था, तो वो आपका पंजाब यूनिवर्सिटी ने जीता था, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। आपका यहाँ पर इसमें से आ, किस विश्वविद्यालय ने सबसे ज्यादा पदक जीते हैं, तो चंडीगढ़ विश्वविद्यालय, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने आपके सबसे ज्यादा पदक जो है इस बार जीते हैं। दूसरे नंबर पर लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी रही है, आप इसको जानते होंगे। इसका होस्टिंग बच्चा आपका जो सिटी था वो गुवाहाटी यानी कि असम था। कौन सा देश 2025 एशियन शीतकालीन खेलों की मेजबानी करेगा, तो ये चाइना में होने वाले हैं आपका ऑप्शन नंबर सी यही सही जवाब हो जाएगा। और 2023 के 2023 के जो एशियन गेम्स हैं वो भी आपका बच्चा चाइना के होनजाओ में हुए हैं, वो भी आपके चाइना के होनजाओ में हुए हैं, जिसमें नंबर वन पर तो देखो चाइना ही रहा है, नंबर टू पर जापान, नंबर थ्री पर साउथ कोरिया और नंबर फोर पर अपने भारत का नंबर है, जिसमें 107 मेडल मिले हैं। और वही बात करें अगर हम पैरा ओलंपिक की, तो हमने बड़ा कमाल किया है, 111 मेडल के साथ हमने इसको एंड किया था। आगे देखिए किस देश ने 2024 अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप का खिताब जो है जीता है, तो आपका ऑस्ट्रेलिया ने जीता है, साउथ अफ्रीका में हुआ था और इसमें रनर अप जो है वो भारत रहा था। आगे बात करें 2024 के पैरा ओलंपिक में मशाल वाहक जो टॉर्च बैरियर होंगे वो आपके कौन होंगे बच्चा, तो पहला इंडिविजुअल आपका जो मेडल जीतने वाले अभिनव बिंद्रा आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएंगे, option number A is the right answer. और 2023 आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप का खिताब किसके द्वारा जीता गया है, तो बच्चा इनका ये लगातार लगातार तो गलत हो जाएगा कहना, सिक्स्थ टाइटल था और ये जीता गया है आपका ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। ऑस्ट्रेलिया ने पहला टाइटल अपना उन्नीस सौ में जीता था, जब इस खेल की शुरुआत 1975 में हुई थी। दो टाइटल लगातार वेस्ट इंडीज ने जीते थे, तीसरा उन्नीस सौ तिरासी वाला भारत के द्वारा जीता गया था और इनका ये अब ऑस्ट्रेलिया का सिक्स्थ टाइटल है, भारत को हराकर या फिर भारत का ये इसमें उपविजेता रहा है। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में से आपका कौन सा राज्य अधिकतम मेडल जीता है? तो बच्चा देखो, सबसे पहले तो ये गोवा में इनका आयोजन हुआ था, ये चीज को ध्यान रखना है। महाराष्ट्र इनमें यहाँ पर नंबर वन पर रहा है, ठीक है, महाराष्ट्र आपका सही जवाब हो जाएगा और इसका मस्कट जो है वो आपका गो मोगा था, ठीक है। चौथे एशियाई खेल, चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो 111 भारत ने टोटल पदक जीते हैं। 2028 ओलंपिक में कितने खेल जोड़े जाएंगे? तो एक न्यूज आई थी, मैंने इसको कवर भी किया था। 2028 के जो ओलंपिक गेम्स होने हैं वो अमेरिका के लॉस एंजलिस में होने हैं और उसमें बच्चा पांच खेल ऐड किए गए हैं, baseball, softball, cricket, flag football, ठीक है, लैक्रोस और बच्चा स्क्वैश। ये आपके गेम्स हैं, आप इनको आराम से देख लेना। ये ऐड किए गए हैं आपके 2028 के आपका, और क्रिकेट मतलब बेस्ट बात, ठीक है। अच्छा आगे आ, 2023 सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है ये किसके द्वारा जीती गई है? तो ये पंजाब के द्वारा आपकी जीती गई है। नाइनटीन्थ एशियन खेलों में किस देश ने सबसे ज्यादा पदक जीते हैं? तो चाइना ने इसमें सबसे ज्यादा पदक जीते हैं और मैंने सेकंड, थर्ड और फोर्थ दोनों आपको, तीनों आपको बता दिए हैं। 2023 यूएस ओपन में पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? 2023 का यूएस ओपन, यूएस ओपन हो, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो, बच्चा ये दोनों आपके जीते हैं 2023 में नोवाक जोकोविच ने। खाली एक विंबलडन नहीं जीता था, वो आपका एल्करोज ने जीता था। तो नोवाक जोकोविच आपके सर्बिया के खिलाड़ी है, उम्दा खिलाड़ी, उन्होंने जीता था। यूएस ओपन 2023 का महिला एकल का बच्चा पूछा है तो अमेरिका की कोको गोफ, और 19 साल की ये थी जब इन्होंने ये खिताब आपका जीता था। 2023 विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में किस देश ने सबसे ज्यादा पदक जीते हैं? तो यूएसए ने सबसे ज्यादा पदक जीते हैं। कहां पर हुआ था ये? बुडापेस्ट, जो कि आपकी हंगरी की राजधानी है, ठीक है, डेन्यूब के किनारे। नंबर वन पर यूएसए रहा है, टोटल इनके पास उनतीस मेडल गए हैं। भारत के पास एक गोल्ड आया था और वो हमारे जो जेवलिन थ्रो गोल्डन बॉय है नीरज चोपड़ा के द्वारा लाया गया था, ठीक है, और यूएसए के पास सबसे ज्यादा मेडल। फीफा महिला विश्व कप दो हजार तेईस का खिताब, फीफा महिला विश्व कप दो हजार तेईस का खिताब स्पेन के द्वारा जीता गया है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आपका ये बच्चा जो है मैचेस सारे हुए थे। 2023 विंबलडन चैंपियन, विंबलडन 2023 आपका Carlos Alcaraz, option number C आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। 2023 फ्रेंच ओपन, देखो French Open, Australian Open and US Open 2023 के आपके गए हैं नोवाक के खाते में, तो ए ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। किस टीम ने आईपीएल 2023 का खिताब जीता था? तो आईपीएल 2023 आपका चेन्नई सुपर किंग्स ने। अब देखो जो सवाल आएगा 2024 से आएगा, तो इसका बेस्ट प्लेयर, ये प्लेयर, वो प्लेयर बच्चा करने की जरूरत नहीं है।
2024 का जो आपका बस एंड होने ही वाला है, वहां से आपके करंट अफेयर के क्वेश्चन ज्यादा बनेगा। इंपैक्ट प्लेयर आपका बेस्ट कौन रहा है, प्लेयर ऑफ द आईपीएल कौन रहा है, सबसे ज्यादा रन किसके, सबसे ज्यादा विकेट, ऑरेंज कैप, पर्पल कैप, वो यहाँ से आपके पूछे जाएंगे, ठीक है। और ये इनका फिफ्थ टाइटल था चेन्नई सुपर किंग्स का, ये ध्यान रखना। इसी के साथ ये बच्चा मुंबई इंडियंस के साथ आपके क्या है बराबरी कर गए थे और गुजरात टाइटंस इसमें उपविजेता रहा था। महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में जो हुई थी भारत के नई दिल्ली में, किस देश ने सबसे ज्यादा पदक जीते थे? तो इसमें सही जवाब हो जाएगा भारत। और भारत की चार बच्चा आपकी फीमेल वो कहिए ना शक्ति, चारों ने गोल्ड मेडल जीता था, जिसमें नीतू घंगास, लवलीना बोरगोहेन और स्वीटी बोरा और निखत जरीन, ठीक है, निखत जरीन बच्चा चार गोल्ड आपके लिए लेकर आए थे। आगे देखिए, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 पुरुषों का एकल खिताब किसके द्वारा जीता गया है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 भी आपका नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया था। किस देश ने 2023 में आईसीसी महिला आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब जीता था? तो ऑस्ट्रेलिया ने जीता था साउथ अफ्रीका को हराकर, और हुआ भी ये आपका साउथ अफ्रीका में ही था, ठीक है। तो ये थे आपके मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके बच्चे कुछ 2023 और 2024 के ऐसे खेल जो आपके सबसे ज्यादा सुर्खियां बटोरते हैं। और आप हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करेंगे, सब्सक्राइब आवर चैनल। एंड अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको नेक्स्ट वीडियो जो है वो किस टॉपिक पर चाहिए, वही टॉपिक आपके सामने हाजिर हो जाएगा, आज नहीं तो कल। तो take care everyone, bye bye and धन्यवाद दिल से।